सुपर टेस्टी lauki ki sabzi ऐसे बनाएँगे तो बच्चे से लेकर बड़े तक इसे खूब पसंद करेंगे। लौकी से बना इतना टेस्टी recipe आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो अलग अंदाज में बनी ये सब्ज़ी सबकी फेवरेट हो जाएगी। नमस्कार दोस्तों, only Usha Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये लौकी ले लिया है। ये नरम है लौकी, नरम मुलायम है। आप नाखून गड़ा कर देख सकते हैं, जल्दी से नाखून गड़ जाएँ तो समझ ले कि बहुत ज़्यादा मुलायम लौकी है। आपको इसी तरह लेना है और इसको छील लेना है। तो देखिए मैंने इसको छील लिया है। तो इस तरह सब्ज़ी बनाने के लिए आपको लंबी वाली लौकी लेना है। तो इसके हम आगे और पीछे का जो पोर्शन है उसे हटा देंगे। तो इस तरह इसको देखिए हम गोल शेप में काट लेंगे, गोलाई में। थोड़ा मोटा मोटा ही काटें, ज़्यादा पतला रहेगा तो फिर बाद में दिक्कत आएगी। तो इस तरह हम थोड़ा मोटा मोटा करके काट लेंगे इसको। इस तरह बनाएंगे तो देखने में भी यह सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए मैंने सब सब्जियों को कट कर लिया है। अब ये हम इसमें थोड़े से कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो वन फोर्थ चम्मच हल्दी, वन फोर्थ चम्मच इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, दो पिंच हींग डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक का इस्तेमाल हम आगे भी करेंगे, तो अभी हम बस थोड़ा सा डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छे से आप मिला लीजिए, एक एक में कोट हो जाना चाहिए हल्दी और जो मसाले हैं। तो देखिए मैंने इस तरह मिला लिया है। अब इसके ऊपर हम दो चम्मच बेसन डाल देंगे। बेसन को भी अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इस तरह मिला लेना है, एक एक पे कोट हो जाना चाहिए। और ज़रूरत पड़े तो हल्का सा एक आध चम्मच पानी डाल के आप अच्छे से इसको मिला लीजिए। तो मैंने पैन में तीन से चार चम्मच ऑयल डाल दिया है, सरसों का ऑयल है ये। इसमें हम जब गर्म हो जाएगा तो यही लौकी रख देंगे। तो इस तरह जितनी मैंने लौकी तैयार किया था उसको डाल दिए हैं और इसको ढक देंगे। दो मिनट तक ढक के पकाएंगे, उसके बाद इसकी हम पलटी कर देंगे। तो देखिए हमने ढक्कन हटा दिया है, अब इसको हम पलट देंगे एक एक करके। तो आपको इस तरह पलटना है कि ये टूटे नहीं। देखिए अभी कलर आ रहा है, एक बार इस तरह पलट देंगे, उसके बाद ढक देंगे और फिर से दोबारा उस तरह भी हम पलट देंगे। तो इस तरह लो फ्लेम पे दो दो बार पलट करके इस तरह पका लेंगे। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। यहाँ पे मैंने दूसरी कढ़ाई रखा है, उसमें ऑयल डाल देंगे तीन से चार चम्मच, जीरा, छोटी बड़ी इलायची और तेज़पत्ता। तेल हो जाने पे डाल देंगे और उसके बाद दो प्याज को मैंने बारीक काट लिया है, उसे भी डाल देंगे। प्याज को अच्छे से भून लेंगे, ज़्यादा लाल नहीं करना है लेकिन इसको भूनना ज़रूरी है। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने लहसुन, अदरक और दो टमाटर लिए हैं और थोड़े से काजू के दाने लिए हैं, इनका पेस्ट बना लेंगे और उसको डाल देंगे हम।
काजू से थिक ग्रेवी बनेगी, आप चाहें तो यहाँ पे दही का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे टमाटर अच्छे से भुन गए हैं तो आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और दो पिंच हींग, थोड़ा सा नमक यानी स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच गर्म मसाला डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और इस मसाले को भी हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि तेल न छोड़ने लगे। अब कुछ हम धनिया की डंठल डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसे हम अभी डाल दे रहे हैं और इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे हम। उसके बाद पानी डालेंगे। पानी आप ग्रेवी के हिसाब से डालिए, ज़्यादा थिक ग्रेवी चाहिए तो पानी कम डालिए। तो हम आधी गिलास डाल रहे हैं। अब इसमें हम तैयार लौकी डाल देंगे, एक एक करके डालेंगे। देखिए इस तरह। यदि यहाँ पे आपको पानी कम लगे तो आप थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं। अब इसको हम ढक करके तीन से चार मिनट तक पकने देंगे ताकि अच्छे से सब्ज़ी पक जाए और सभी मसाले लौकी के अंदर आ जाए। तो देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब इसे हम एक बार फिर से पलट देते हैं। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि पैन में नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा ये सब्ज़ी पक चुकी थी। तो बस हल्का ही पकाना है। देखिए सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। तो गैस को हम बंद कर देंगे, ऊपर से हरी धनिया डाल देंगे। तो बहुत ही नए तरीके से बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी तैयार हो गई है लौकी की। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो होटल जैसी सब्ज़ी आप घर पे भी इस तरह बना के खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा। जो बच्चे lauki ki sabzi खाना पसंद नहीं करते उन्हें आप इस तरह बना के देंगे तो ज़रूर उन्हें पसंद आएगी। Thanks for watching.